नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे Brij Brij future point channel में। जब बच्चे का जन्म होता है, जब बच्चे का जन्म होता है, जिन लोगों ने अब जिनके बच्चों का जन्म होता है वो पहले ही अपने नाम को और kundali को दिखा के सही कर लें। मात्र मेरी फीस ग्यारह सौ रुपये होती है। आप ग्यारह सौ रुपये के अंदर आप अपने एक बच्चे के जीवन को सफल बनाने का प्रयास कर सकते हैं। फल देने वाला ईश्वर है, लेकिन कर्म करने वाला वो इंसान है। अगर वो हमारे पास आए या किसी के पास भी जाए, वो या वो अपने मेरे चैनल पे जाके मेरी वीडियो देख देख के अगर उसके पास पैसे नहीं है तो वो अपने बच्चे का नाम अपने आप भी ठीक कर सकता है। बहुत सी समस्याओं को अपने आप हल कर सकता है। मेरा उद्देश्य आप लोगों को सत्कर्म की तरफ प्रेरित करना है। आज मैं जो वीडियो बनाने जा रहा हूं उसके पीछे उद्देश्य है Master Number. जीवन, व्यक्ति के जीवन में सफलता के राज कौन से नंबर से मिलते हैं? डबल थ्री फाइव वन, ये जादुई नंबर हैं। आज मैं इनके बारे में विस्तार से बताऊंगा। न्यूमरोलॉजी में कुछ लकी नंबर होते हैं। डबल थ्री मतलब दो बार तीन का आना, दो बार तीन नंबर होता है, इनमें इन, इनसे बनता है शुक्र। अगर इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो इनसे बन जाता है शुक्र। तो पहले तो मैं आपको तीन नंबर के बारे में विस्तार से विश्लेषण करना चाहता हूं। तीन नंबर का क्या अभिप्राय है? अगर एक बार तीन नंबर होता है तो गुरु का नंबर होता है, ठीक है। अगर दो बार हो जाता है तो तीन और तीन छः बन जाते हैं, शुक्र का भी साथ बन जाता है, लेकिन डबल थ्री की पावर डबल हो जाती है। ये अंक ज्ञान का भंडार है, बेस्ट सपोर्टिंग नंबर है। इस नंबर को भगवान का आशीर्वाद होता है। ये अपने सिद्धांतों पर कार्य करता है। जातक को परिवार और समाज का पूर्ण सहयोग मिलता है। जातक महत्वाकांक्षी होता है, आशावादी होता है, अच्छा कल्पनाशील वाला होता है। अगर डबल थ्री किसी के पास होता है, उसकी शादी समय पे हो जाती है, उसे कमाने का छोटी उम्र में कमाना शुरू कर देता है, और दोस्तों रिटायरमेंट होने के बाद भी वो अंतिम समय तक कमाता रहता है। अगर किसी के पास डबल थ्री है, उसे वो जल्दी से बीमार नहीं होता। आप इन सब बातों को जानने के लिए मेरे से Lo Shu Grid सीखें। मेरी बेसिक की फीस चार हजार रुपये और एडवांस की फीस सात हजार रुपये है और टोटल ग्यारह हजार रुपये है। अब मैंने आपको बताया थ्री प्लस थ्री अगर हो जाता है, गुरु गुरु मिलके शुक्र का नंबर आया, छह नंबर हमें क्या क्या देता है। मित्रों का सहयोग मिलता रहेगा, हर चीज में सिस्टम से चाहिए और किसी से कंप्रोमाइज नहीं करते। घर को सजाने, सौंदर्य संगीत का प्रेमी, होता है। विलासता, आराम और शांतिपूर्ण घरेलू वातावरण होता है। संतान का सहयोग और परिवार का सहयोग मिलता है। जब दो तीन मिलते हैं तो उनमें बनता है शुक्र। एक डबल थ्री लिखने से हमें दो बार गुरु का आशीर्वाद भी मिलता है और Shukra Dev का भी आशीर्वाद मिल, मिल जाता है। गुरु देवताओं का गुरु है और शुक्र राक्षसों का गुरु है। जो ज्ञान शुक्राचार्य के पास था वो देवगुरु के पास नहीं था, और जो देवगुरु जी के पास था वो शुक्राचार्य के पास नहीं था। जब हम इनको जोड़ते हैं, देवगुरु हमेशा न्याय की बात करता है और शुक्राचार्य हमेशा विलासा की बात करते हैं। जो लोग इमोशनल हैं, बोलने का काम करते हैं, मोटिवेशन स्पीकर हैं, उन लोगों के लिए डबल थ्री नंबर ज़्यादा लकी रहेगा, क्योंकि ये लोग बोलने में बहुत अच्छे होते हैं। बाहर डबल थ्री को Master Number कहते हैं क्योंकि इनमें तीन दो बार आता है। इस नंबर को ती, तीन की एनर्जी होती है, नंबर छः की एनर्जी होती है, डबल थ्री को भी की एनर्जी होती है। इसलिए ये किसी भी वर्क को करने में कम, कम कंप्लीट होता है। आप लोग किसी को भी दुखी नहीं देख सकते। अगर किसी की हेल्प की ज़रूरत पड़ती है तो आप आगे बढ़कर उसकी मदद करते हैं, अपने आप परिवर्तन को केयर करते हैं, उनकी हर चीज़ का ख्याल रखते हैं। आप अपने फीलिंग को दूसरों के साथ शेयर करते हैं, दूसरों को इम्प्रेस करते हैं, इनकी लाइफ में चेंज आते हैं, नॉलेज देते हैं। आप एक सक्सेसफुल लीडर और टीचर भी होते हैं। तैंतीस से मिलकर छः बनता है। जो गुरु तत्व होता है वो लीडर होता है, मोटिवेशन होता है, स्पीकर होता है, कथावाचक होता है, उसके अंदर सारे गुण पाए जाते हैं। और लग्जरी, ब्यूटी, सुंदरता, रोमांस, इन सब का दिखाता है। इसलिए आप लग्जरी अट्रैक्ट करते हैं। नंबर थ्री में जो एनर्जी होती है वो डबल होती है। मतलब जैसे दो गुरुओं की एनर्जी होती हो गई किसी में तो डबल एनर्जी होती है। तैंतीस में नंबर दो बार आता है, जिस वजह से आप फोकस नहीं कर पाते हैं, प्रैक्टिकल कोई भी चीज़ जल्दी नहीं कर पाते हैं। आपको नर्वस सिस्टम से प्रॉब्लम होती है, वाटर रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, इसलिए आपको डेली योग करना चाहिए, खाने पीने का ध्यान रखना चाहिए। अपनी लविंग लाइफ बहुत अच्छी होती है। कभी-कभी आपको अंदर ईगो भी आने लगती है, मैं, है मैं ही सबको प्यार करता हूँ। आपको एक्सपेक्टेशन बढ़ जाता है, बढ़ जाता है। आपको लगता है कि बाकी लोग भी आपको वैसे ही प्यार करें। आप दूसरे से अपेक्षा करने लेते हैं। जब किसी चीज़ की मात्रा बढ़ जाती है तो हमारे अंदर ईगो आ जाती है, अहम आ जाता है, जो नुकसानकारी होता है। इसलिए हर काम को टम-, टेम्परमाइंड कुछ समय के लिए करना चाहिए। आप लोगों में आ, आ, कम, आ, कंपोजिशन स्टार्ट हो जाता है। इससे आप दोनों के रिलेशन में प्रॉब्लम आने लगती है। आप समझते होंगे इसलिए आप बैलेंस कर लेते हैं। अगर आप ये जानते हैं तो, क्योंकि गुरु ज्ञान है, आप जानते हैं तो आप इस समस्या को बनने नहीं देंगे और जीवन में आगे आपने को सफल रखेंगे। अब मैं आपको थोड़ा सा पाँच नंबर के बारे में बताता हूँ, फिर मैं तीन नंबर के बारे में बताऊँगा। पाँच और एक नंबर, पाँच नंबर गुरु का होता है, एक नंबर सूर्य का होता है। और जब गुरु सूर्य एक साथ मिल जाते हैं तो उनको एक क्या बोलते हैं, एक योग बनता है, आदित्य योग, और इनका ज्ञान दूर दूर तक फैलता है। और जब पाँच और एक को जोड़ते हैं छः बन जाता है, तो ये शुक्राचार्य बन जाता है, छः शुक्र का योग बन जाता है। दोस्त, पाँच नंबर वालों के अंदर मैंने क्या क्या क्वालिटी देखी है ये आप देख सकते हैं। ये किसी के साथ जल्दी मिक्सअप नहीं होते, उतावलापन नहीं होता, लेजी भी होते हैं। आपका बैलेंस पारिवारिक जीवन अच्छा होगा। जातकों को ज्योतिष का भी ज्ञान अच्छा होता है, किसी बात को जल्दी नहीं होती, यात्राओं का शौकीन होता है और विदेशी यात्रा भी करता है। मैं आपको बता रहा हूँ, एक नंबर सूर्य का नंबर है। ऐसा जातक लीडर माना जाता है, सेवा में उच्च स्थान प्राप्त करता है, जीवन में इनकम अच्छी होती है, राजा के समान जीवन जीता है, उसकी स्थिति अच्छी व मजबूत होती है। यह अलग तरीके से काम करता है। जब पाँच और एक छः हो जाते हैं तो शुक्र का उनके अंदर एक नजरिया बन जाता है, क्योंकि मित्रों का सहयोग रहेगा, हर चीज़ को सिस्टम चाहिए, किसी से कंप्रोमाइज़ नहीं करते, घर को सजाने उसका काम करते हैं, संतान का सहयोग और परिवार का सहयोग भी इन्हें मिलता है। इक्यावन नंबर आपको ये जादुई अंक है, रिजल्ट देता है। पाँच नंबर ब्रह्म स्थान भी है। पाँच नंबर होने से बैलेंस अच्छा बन जाता है, व्यक्ति जीवन में अच्छाइयों पर जाता है। डबल थ्री नंबर, दो गुरु और एक शुक्र। अगर आप तैंतीस नंबर को लिखकर अपने पास रख लें, पॉकेट में रख लें, पर्स में रख लें, दिन में तैंतीस नंबर दो बार लिखें, हाथ पर लिख लें, अपने वॉच के पीछे लिख लें, अगर तैंतीस नंबर अपने टेबल पे लिख लें, तो आप देखना आपके जीवन में कितनी ज्ञान की प्रतिकाष्ठा बढ़ती चली जाएगी और जीवन में आप उस अमोल क्षण को सदुपयोग करेंगे। घर के बाहर छोटा सा तैंतीस नंबर लिख लें, अपने हथेली पे लिख लें, हरे पेन से लिख लें, एक दरवाजे पे लिख लें, तो आप देखना आपको ज्ञान कितना मिलता चला जाएगा, गुरु का प्रभाव कितना मिलता चला जाएगा, आप जीवन में कितनी तरक्की करते चले जाएंगे, उसकी कोई सीमा नहीं। आपका विजन क्लियर रहेगा, आपको हर टाइम पर गाइड करेगा। तैंतीस नंबर पढ़ाई के लिए भी बहुत अच्छा है। जो लोग एजुकेशन में कमज़ोर हैं उन्हें डबल थ्री नंबर लिख लेना चाहिए। हम जब परेशान होते हैं तो हमें एक गाइड चाहिए होता है। हम बहुत ज्ञानी हैं, हमें सारे काम कर सकते हैं, पर हमें फिर भी चाहिए कि कोई हमें गाइड करे। बच्चों की बच्चों की बुक पर लिखकर छोड़ दो। अगर बच्चों को ओम लिखने की आदत है तो उनको बोलो कि तैंतीस नंबर लिखें। अगर उनको एग्ज़ाम चल रहा है तो एग्ज़ाम शुरू होने से पहले कॉपी पर कहीं पर भी छोटा सा लिख दे, उससे रिजल्ट आने लगेंगे। पर उसके मतलब यह नहीं कि बच्चा पढ़े ना।
हम कभी-कभी ज्योतिषी उपाय करने के बाद सोचते हैं कि भगवान हमारा सारा कार्य कर देगा, ऐसा नहीं होता। उपाय एक सहायक होते हैं जो हमारे जीवन में हमें आगे ले जाने का प्रयास करते हैं। आपको एक आइडिया भी मिल जाएगा कि धन कैसे आएगा। आपको दिखना शुरू हो जाएगा कि कौन सा क्लाइंट पहले अटेंड करूं जिसे पैसा आ जाए। फाइव वन एक ऐसा नंबर है जो बहुत अच्छा नंबर है, रेयर केस में यूज करते हैं। जैसे आपकी ज़िंदगी एक सी हो गई, कार्य स्थिर हो गया, तो आपको फाइव एक नंबर दे दो, वो कार्य यूज करना शुरू कर देगा और थोड़े दिन यूज़ करें, पॉजिटिव हो जाएंगे तो उसके रिजल्ट आने शुरू हो जाएंगे। अलग अलग जगह पर इक्यावन लिख लें, सिर्फ महीने में दो महीने में यूज करें, क्योंकि ज़्यादा यूज किया तो व्यक्ति ईगो हो जाएगी और वो नुकसान भी देगा, क्योंकि नेगेटिव ये होगा कि उसकी उसकी इच्छाएं बढ़ जाएंगी, ट्रेवलिंग बढ़ जाएगी, उसकी भावनाएं हो जाएंगी, उसमें अहम पैदा हो जाएगा, आ, काम बढ़ जाएगा, हेल्थ इशू बढ़ने लगेंगे, कारण बढ़ जाएगा, बहुत ज़्यादा थक जाएंगे क्योंकि काम ज़्यादा करेंगे। वैसे तैंतीस नंबर बेस्ट है, पर अगर व्यक्ति कहीं फंस जाए तो इक्यावन लिख, लिख, लिखे, उससे वो जीवन में सफल हो सकता है। नंबर तीन गुरु और नंबर छः शुक्र, इन दोनों का आपस में क्या कोऑर्डिनेशन है ये भी मैं आपको बताना चाहता हूँ। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, यदि आप ये चाहते हैं कि आप अपनी kundali दिखाएं, अगर आपको कोई प्रेम का विषय है, आपका बच्चा पढ़ता नहीं है, बच्चे का नाम सही करिए, अपना नाम सब सेव करिए। दोस्तों मात्र ग्यारह सौ रुपये मेरी फीस है, मैं किसी को मिसगाइड नहीं करता। दुनिया में सबसे कीमती गहना हमारा परिश्रम है और जीवन में सबसे अच्छा साथी हमारे आत्मविश्वास है। जिसकी फितरत हमेशा बदलने की है वह कभी किसी का नहीं हो सकता, चाहे वह समय हो या इंसान। कभी गिर जाओ तो खुद ही उठ जाना, क्योंकि लोग सिर्फ गिरे हुए पैसे उठाते हैं, लोगों को नहीं। अगर कोई आपका आपकी कीमत ना समझे तो निराश नहीं होना, क्योंकि कबाड़ी के व्यापारी को हीरे की परख नहीं होती। ज्योतिष भाग्य नहीं बदलता, बल्कि कर्म पथ पर पथ बताता है। सही कर्म से भाग्य भी बदल जा सकता है, इसमें कोई संदेह नहीं। एक परामर्श आपका जीवन बदल सकता है। बीते हुए को नहीं बदला जा सकता, लेकिन भविष्य आपके हाथ में है, आप उसे बदल सकते हैं। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ गुरु, गुरु तीन नंबर और छः नंबर। जब तीन और तीन गुरु हमें एक साथ दो गुरुओं का साथ मिलता है तो ये, ये अंक ज्ञान का भंडार है, बेस्ट सपोर्टिंग नंबर है। इस नंबर को भगवान का आशीर्वाद होता है। ये अपने सिद्धांतों पर कार्य करता है। जातक को परिवार और समाज का पूर्ण सहयोग मिलता है। जातक महत्वाकांक्षी और आशावादी, अच्छा काल्पनिक वाला होता है। छः नंबर, तीन प्लस तीन गुरु गुरु है, जैसे शुक्र का नंबर आ जाए। छः नंबर हमें क्या क्या देता है? मित्रों का सहयोग मिलता रहेगा, हर चीज़ सिस्टम से चाहिए और किसी से कंप्रोमाइज़ नहीं करते। घर को सजाने, सुंदर संगीत का प्रेमी, विलासता, आराम और शांतिपूर्ण घरेलू वातावरण होता है। संतान का सहयोग और परिवार का सहयोग मिलेगा। पाँच नंबर बुध का होता है, ये किसी के साथ जल्दी मिक्सअप नहीं होता। एक नंबर सूर्य का होता है, ऐसा जातक लीडर के समान जीवन जीता है। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने परिवार और दोस्तों को साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इससे मेरा मनोबल बढ़ेगा और मैं आपके लिए ऐसी ही ज्ञान से भरी वीडियो लाता रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज की वीडियो को पूरा करता हुआ आपसे विदा लेता हूँ। कल फिर मिलता हूँ एक नई सोच और एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, मैं अपने शब्दों में विराम लगाता हूँ। दोस्तों नमस्कार।